अतुल डाक खाने में नौकरी करता था, उसका तबादला सोम सरोवर गाउं में हो गया, तो वो अपनी बीवी भावी का और बेटी मानसी के साथ नए घर में रहने आ गया मानसी बेटा, तुम्हें कैसा लगा नए घर? मुझे तो बहुत अच्छा लगा, मैं उस सारे दर्वाजे वाले कमरे में रहूंगी ये कहकर वो खुश होती हुई, उस कमरे की तरफ गई अरे वा, कितनी बड़ी आलमारी है, इसमें तो मेरे सारे लिबास आ जाएंगे उसने आलमारी को खोलना चाहा, लेकिन उसका दर्वाजा सक्त था लगता है इसको पिताजी ही खोल पाएंगे, कल इसको खुलवा लूंगे रात को मानसी अपने अलग कमरे में जाकर सो गई और एक बच्चे के रोनी की आवाज सुनकर उसकी आँख खुल गई ये आवाज कहां से आ रहे हैं? जब दुबारा आवाज आई, तब उससे पता चला कि वो आवाज उसी आलमारी से आ रही है मा, म, मा मानसी जोर से चीखी और भागते हुए अपनी अम्मा के कमरे में पहुँच गई उसके वालदान भी उसकी आवाज सुनकर जाक चुके थे अरे बिटा, क्या हुआ? मेरे, मेरे कमरे में जो आलमारी है, उसमें से किसी के रोने की आवाज आ रही है ये सुनकर दोनों उसके साथ उस कमरे में पहुँचे लेकिन अब वहाँ कोई आवाज नहीं आ रही थी अरे मानसी, यहां तो कोई आवाज नहीं आ रही है यहां तो सब कुछ ठीक है बेटा नहीं पिता जी, आवाज आ रही थी, इस आलमारी से ये सुनकर अतुल ने उस आलमारी को खोलने की बहुत कोशिश की लेकिन वो खुल नहीं पाया अरे बेटा, यह पता नहीं कितने सालों से बंद है जाओ तुम सोजाओ, तुमने जरूर कोई खुआप देखा होगा उनके कहने पर मानसी फिर से लेट तो गई लेकिन उसको अब भी बहुत डर लग रहा था इस बार यह आवाज उसको काफी तेज सुनाई दी और वो फिर से जाग गई वो उठकर डरती हुई आलमारी की तरफ बढ़ी और उसके ताले में चाबी डाल कर घुमाया अब आलमारी आराम से खुल गई पूरी आलमारी कपडों से भरी हुई थी उससे आलमारी के अंदर रही हड़ियों का धाचा दिखा उससे देखते ही वो डर गई अतुल नाश्टे की मेज पर बैठा था और भाविका ने उसे नाश्टा दिया मांसी बेटा उठ जाओ नाश्टा तयार है तभी कमरे से मांसी निकल कर आई और कुर्सी पर बैठ गई उसकी आखों से अंगारे बरस रहे थे ये देखकर दोनों डर गए मुझे ये नहीं पसंद उसने मेज पर रखा सारा नाश्टा नीचे गिरा दिया और भाग कर बाहर बगीचे में चली गई अतुल और भाविका भी उसके पीछे पीछे भागे और वहां पहुँचकर जो उन्होंने देखा उसे देखकर वो दोनों हैरानी से खड़े रह गए मानसी पेड़ पर चड़कर उल्टा चल रही थी मानसी बेटा ये ये तुमको क्या हो गया वो हस्ते हुए अतुल के उपर कूद गई अतुल जमीन पर गिर गया और मानसी बेहोश हो गई अतुल ने उसे गोड में उठाया और घर के अंदर ले गया भमी से अकेली नहीं छोड़ सकते तुम इसके पास ही रुको मैं अभी डॉक्टर को गुला कर लाता हूँ अतुल डॉक्टर को लेकर आया और डॉक्टर ने उसे चेक किया देखिए ये फिलाल तो बेहोश है मैं इसको इंजेक्शन दे देता हूँ अगले दो घंटे में ये होश में आ जाएगी मैं कुछ दवाईयां देता हूँ इसको देते रहना डॉक्टर ने उसे इंजेक्शन दिया और कुछ दवाईयां दी और फिर डॉक्टर चला गया अवनी और माधो कमरे में बैठ कर बातें कर रहे थे तभी किसी के हसने की आवाज सुनाई दी ये आवाज किसकी है? तभी किसी ने जोर से दर्वाजा पिटा और दर्वाजा एक दम खुल गया मानसी की आँख्यांगारों की तरह लाल थी और उसकी आवाज भी बहुत ही डराओनी निकल रही थी कौन हो तुम? ये तो आपको माही बताएंगे पिता जी ये सुनकर अवनी डर गई और डर के मारे कांपने लगी मानसी ने अवनी की गर्दन पकड़ ली आवनी ने खुद को छुड़ाने की बहुत कोशिश की लेकिन मानसी ने उसे हवा में उठा लिया ये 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 तुम क्या कर रही हो? ऐसी मान पे साथ ऐसा ही होना चाही देखो रुख जाओ, रुख जाओ माधो जैसे ही मानसी को रोकने के लिए उसकी तरफ बढ़ा तो मानसी ने उसे घूर कर उसकी तरफ देखा अचानक वो हवा में उपर उठ गया और दिवार से अपने आप जाट टकराया जैसे किसी ने उसे दिवार पर दे मारा हो उसकी टांग में चोट लगी और वो उठ नहीं पाया मा, अब आपको इनाम देने का वक्त आ गया ये कहकर उसने ओनी का हाथ पकड़ा और एक ही जटके में उसको अलग कर दिया फिर उसने उसका दूसरा हाथ भी इसी तरह अलग कर दिया और उसने टेबल पर रखा हुआ लैंप उठा कर आउनी के सर पर जोर से दे मारा तभे उससे करंट निकला और आउनी को जटका लगा और इस तरह जटका लगते ही आउनी की मौत हो गई और ये देखकर माधों की चीखे निकल पणी वो फूट फूट कर रोने लगा उसके टांग में आई चोट के वज़े से वो खड़ा नहीं हो पा रहा था मानसी उससे देखकर जोरदार हंसी हंस रही थी फिर मानसी बोली पिताजी मुझे माप कर दो पिताजी कौन हो तुम कौन हो तुमने मेरे बीवी को क्यों मारा पिताजी मैं आपकी आउलाग मोहित हूँ मोहित बेटा तुम तुम इस लड़की के शरीर में और तुमने तुमने अपनी अम्मा को मार डाला पिताजी आपने मुझे खोजने की कोशिश क्यों नहीं की अगर आप मुझे ठीक से खोज दे तो मैं बच सकता था बेटा मैंने तुमको बहुत खोजा पुलीस, जासूस, क्राइम ब्रांच सब की मदद ली लेकिन तुम मुझे कहीं नहीं मिले आके तुम थे कहां बेटा आपकी सनई बीवी ने मुझे अपने कमरे की आलमारी में बंद कर दिया था और आपसे कह दिया कि मैं मदरसे से घर वापस नहीं लोटा ये मुझसे नफरत करती थी इसलिए इन्होंने मुझे रास्ते से हटाने के लिए ये सब किया जब आपने घर छोड़ दिया, तो मेरी लाश उसी आलमारी में पड़ी सड़ती रही, अब सिर्फ धाचा बचा था, और मेरी रूह आलमारी में खैद थी, कल जब एक नया परिवार उस घर के अंदर आया, तो इस लड़की ने वो आलमारी खोली, तब मेरी रूह इसके बदन के अंदर चली गई, तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ, वो बहुत गलत हुआ बेटा, इसमें सारा कुसूर मेरा है, लेकिन अब लेकिन अभी इस लड़की के वालदान भी परिशान हो रहे होंगे, तुम, तुम इसका शरीर छोड़ दो, मैं इसका बदन छोड़ रहा पिताजी, आप अभी इस लड़की को लेकर उस घर में जाना, उस अलमारी को मेरे बदन के ढाचे के साथ जला देना, तभी मेरी रूह को सुकून मिलेगा, और इस लड़की के ऊपर से मेरा असर भी खत्म हो जाएगा, इतना कहकर मानसी बेहोश हो गए, और माधा उसे लेक अतुल के घर पहुँचा, कौन हो तुम, ये मेरे बेटी तुमको कहां से मिली, आप लोग डरिये मत, अब तक ये जो भी कर रही थी, वो इसके शरीर में घुसे हुए मेरे बेटे के रूह ने करवाया था, ये कहकर उसने मानसी को सोफे पर लिटा दिया, और अतुल और भा अपने वालदान के साथ मिलकर उनके गले लग गई